Hello Friends, Now Today we discuss about property of Fourier Transform Change of Scale Property So, हमार पास क्या है ? If Fourier Transform of SX is this one Then the Fourier Transform of SX is this one So, हमें ये प्रूफ करने है This property का प्रूफ देखें बहुत ईजी है Using Fourier Transform Definition So, Definition हमार पास क्या होती है ? देखिए माइनस इंफिनिटी टू इंफिनिटी एकी पाउर आइटा एफ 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 दिया यह हमार पास क्या है पोरियर ट्रांस्फूम की डेफिनिशन बट अब हमार पास किस पॉलिजन क्या है एक्स तो आप क्या साइंस करेंगे देखिए बहुत इजी है अब आपके ड़र क्या होगा हमार पार एक्स की रहेगा यह तो पॉनिशन है अब पास तो अब अब यह देखिए आप क्या करेंगे उट कीजिए एक्स को तो हमार पास क्या है रखिके जैए थे माड़रोट इट कर बडाद करते हैं हम कि मैं यहां साइट पे कर लीए हूं और फ्य T की पर माइनस आइटा S X की वेलू के आगे T by T F T D T यह हमारे पास क्या रहेगा D X 1 by A D T 1 by A हम बाहर ले लेते हैं 1 by A ले ले लेते हैं और अंदर के आएगा मारे पास माइनस इंफिनिटी टु इंफिनिटी इसको हम क्या लिख देंगे 1 by A और यह क्या ज़ेगा F bar S by A क्या ज़ेगा F bar S by A यह वाला जो फंक्शन है तो यही प्रोपर्टी हमें क्या करनी थी प्रूव ओके नाव नेक्स प्रोपर्टी देखते हैं नाव नेक्स प्रोपर्टी देखिए अब आपको Fourier Transformer F आपको Sign Transformer पताना है तो यहां किसकी Definition च्यूज़ करेंगे Sign Fourier Transformer तो वह हमारे पस क्या होती है देखिए इसको Denote से करते हैं आपको हर किसी का Basic Definition of Formula पता होना चाहिए तब ही आप Proof कर सकते हैं तो देखिए यह हैं तो देखिए अब हमें Find करना है इसी तरह से Similarly आप Cosine के लिए कर लेंगे तो Cosine के लिए आप खुद Try करना बस यहां पर हमारका Simble C आजेगा बागती Same है इसका Proof तो इसको आप ध्यान से देख लेना Cosine का आप खुद कर सकते हैं तो देखिए X की जगा हम क्या लेंगे AX X की जगा हमने क्या लेंगे AX Function ओके अब हम क्या करेंगे AX को T पूट कर देगे AX को क्या पूट करेंगे T Then X equals to T by A DX equals to 1 by A DT Value पूट करेंगे यहां पर Main side Because the two F T Sine S X की वेलू क्या हमारे पास T by A DT और बाहर क्या आजएगा 1 by A तो अब हम इसको क्या लिख देंगे FS bar S by A यही हमें क्या करना था Proof Okay Similarly ही आप Fourier transform कर सकते हैं Cosine का Same है यहां C होगा Symbol के अंदर और बाकी जो Proof है वो बिल्कुल Same है तो वो आप खुद ट्राइ करना इसकी 3rd property Okay Friends Thank you कर दोब करतों कर दो ड़까지 हमें वों यही हुए अंद Ryan